प्रदेश में आज लॉकडाउन 5.0 का दूसरा दिन है। सरकार की ओर से कई तरह की छूट दी जा रही है, जिसके चलते शहर में यातायात का दबाव बढ़ गया है। वहीं दो महीने से भी अधिक समय से बंद पड़े रामनिवास बाग के सभी गेट आमजन के लिए खोल दिए गए हैं। रामनिवास बाग की सड़कों पर वाहनों की आवाजाही फिर से शुरू हो गई है।
दो महीने के अधिक समय से बंद पड़े रामनिवास बाग के सभी गेट आज खोल दिए गए हैं, क्योंकि अब जो है यहाँ पर पर्यटकों की आवाजाही आज से शुरू हो चुकी है। तो ऐसे में अब ये सड़क भी चालू कर दी गई है। आप देख सकते हैं, कैमरामैन को कहना चाहूँगा दिखाएं, ये रास्ता है जो NEW गेट की तरफ जाता है। ये पूरे लॉकडाउन के दौरान इस पूरी तरीके से बंद कर दिया गया था, यहाँ पर आवागमन पूरी तरीके से बंद था, वो दोबारा चालू हो चुका है। आप देख सकते हैं वाहनों की आवाजाही शुरू हो चुकी है। क्योंकि शहर में जाने के लिए ये रास्ता जो है कई लोग अपनाते हैं, क्योंकि यहाँ पर यातायात का दबाव भी थोड़ा कम रहता है, तो इसके वजह से यहाँ पर लोग इस रास्ते का इस्तेमाल करते थे। लेकिन लॉकडाउन के कारण इसके सभी गेट बंद कर दिए गए थे और आज जो है ये दोबारा खोल दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं, इधर की जो सड़क भी दिखाना चाहूँगा, ये सर्कल है जो अल्बर्ट हॉल आपको सामने दिखाई देगा। आज जो है पर्यटकों की आवाजाही शुरू हुई है, तो इसके गेट भी खोल दिए गए, रामनिवास बाग भी जो है अब खोल दिया गया है। तो ऐसे में अब लॉकडाउन के अंदर जैसे जैसे सरकार छूट दे रही है वैसे लोग भी निकलने लगे हैं। तो लोगों को भी जो है लॉकडाउन के अंदर ये रास्ता बंद था, उसकी दोबारा से जो है इस रास्ते की जो आवागमन की अनुमति मिली है, उसके बाद लोग भी निकले। आप देख सकते हैं अधिकतर लोग आपको जो बाइक सवार नजर आएंगे वो मास्क के अंदर नजर आ रहे हैं। ये अच्छी बात है, क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क जैसे कारगर तरीके हैं जिससे कोरोना से बचने में एक अहम रोल अदा किया जा सकता है। तो ऐसे में लोग भी अब सावधानी बरत रहे हैं, तो सरकार की गाइडलाइन की पालना कर रहे हैं। कैमरा पर्सन यश माथुर के साथ हनुमान सिंह चारण, A1TV Jaipur.